कमान जैक एही सारा वो स्टील का वायर का नेट और एही मेरा बजी स्पेरोट का थोटा सा कलोनी जो मैं पहले से बना के रखा था के लिए 18% GST के साथ हमको पेर करना पड़ा वान लक्स सेवेंटी वन थाजन ठीक है इन सबका ब्रीडिंग प्रोग्रेस भी मैंने आप लोगों को दिखाया था आप लोग मतलब विडियो बना के आप लोगों के साथ सेयर किया था थोड़ा सा मिस्टेक तो मतलब कर जाएगा इस तरीके से बंद कर देंगे और फिर यह गेट खोल के यहां अंदर आएगा तो बिल्कुल सेब है और अभी एक हाथ में कैमेरा और एक हाथ में पकर रहा हूं है चलो है एक्चली वह सर्जी और मैंटम जी पांच बजी इस पर देखे गया था दो प्यार और एक फिमेल जो वाइट वाला एक्स्टा एक फिमेल था अब लोगो को दिखाया था कि मेरा बार्ट बीडिंग फार्म में एक ऊपिन अवियरी बनाने के लिए लोहे का जी आई का पाइप देखे मैंने पूरा कॉंस्ट्राक्शन ताइयार कर लिया था लेकिन उस वक्त थोड़ा फांडिंग का प्रॉब्लेम था इसलिए इसलिए स्टील का नेट मैं पर्चेस करने ही पाया था और अभी थोड़ा मतलब फिनाल सीर कॉडिसें थोड़ा ठीक कर लिया और स्टील का नेट अगर जी आई का होता तो लगा लेता क्यूंकि स्टील का नेट काफी महंगा है मतलब कई गुना ज्यादा हमको प्य करना पड़ा लेकि अगर मैं जी आई का नेट लगाता और ओफॉग और बारिस के मुसम में तो बहुत जल्दी राष्ट आ जाता हो और प्रेंट करते करते मतलब बहुत धिक्कत की बाद हो जाता इसलिए मैंने सोचा कि एक ही बार मैं स्पेंट करूंगा ज्यादा पैसे लगाऊंगा त मेरा रूम से वह दीखता है तो चलिए अब दीखाते हैं कि मैंने क्या पर्षेस किया और कितना पे भी करना पड़ा वो सारा स्टील का नेट परचेस करने के लिए और वहां लेके जाएंगे और लगाएंगे अब लोगो दिखाएंगे तो बने दाएगा इस वीडियो के आ मतलब कैसे आया और लेके जाएंगे फार्म में और यही सारा वो स्टील का वायर का नेट गेज भी ठीक ठाकी है और इससे पहले में जो जी आई का नेट पर्चेस किया था वो सेम टाइप का लेकिन यह स्टील का है और वह जी आई का था और यह सारा पर्चेस करने के लिए टोटल कितना पे करना पड़ा हमको वह भी आव लोगको बताएंगे खाई दयाची को अच्छ को अचा दो जाचा हूद हूद ही ही कुल जा सकते हूद हुद आखाल को अच्छ को速 भी दो हो एक जा आखाल और अभी भैन में जो लोट करना था रेसी से बांधने का काम चल रहा है और और अभी पहुंच गया है मेरा बार्ट वीडिंग फार्म में तो चलिए वो थारा स्टील का नेट को अंदर लेके आते हैं तो यही सारा वो स्टील का नेट को अंदर लेके आते हैं नेट है और हमको यह सारा नेट पार्चेस करने के लिए जो पे करना पड़ा जो पैसा पेमेंट करना पड़ा ओ है मतलब हार एक स्क्वाइर फूट के लिए 135 एक स्क्वाइर फूट के लिए 135 रुपिया करके हमको पे करना पड़ा और टोटाल जो हमको पे करना पड़ा यह 18 परसेंट के साथ हमको पे करना पड़ा 171,000 ठीक है और उपर से यह जो ट्रांस्पोर्टे सेंट बगरा बगरा जो सारा खर्चा रहता है वो छोड़के सिर्फ स्टील का नेट के लिए हमको पे करना पड़ा 171,000 सम्थिंग और यही वो सारा बजीस पेरोट है वो सर्जी और मैडम जी ने जो देखे गया था और अनंदों ने बहुत ही खुपसरती से पांच मटकी लगा दिया एक्चली वो सर्जी और मैडम जी पांच बजीस पेरोट देखे गया था दो प्यार और एक फिमेल यह वाइट वाला एक्स्टा एक फिमेल था तो अनंदों ने ऊपर से मेरा कॉलोनी से और एक मेल पेरोट यह वाला यह वाला मेल पेरोट यहां पेर बनने के लिए यहां लाके छोड़ दिया और पांच मटकी लगाया मतलब तीन पेर बना लेकिन मटकी पांच लगाया ताके ल गड़ाई कम होने के लिए दो मटकी एक्स्टर लगा दिया तीन के लिए पांच मटकी और नेट आज से ही लागाने का काम स्टार्ट हो जाएगा कोशिश करेंगे जितना जल्दी हो सके है काम कॉंप्लिट करने के लिए क्योंकि जितना दीने काम चलता रहेगा मेरा ब्रीडि है अगज्ग को कमां जै अजए हुआ हुआ है अगे है अगे बशाग चुल माने में इसे फारा है कि है हुआ है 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 और अब है और है है यह था में गात के मेरा और एक हाथ में पकर जाओं चलो और फ्रेंट से स्टील का नेट मतलब काफी हार्ड है बिल्कूल बहुत कोसेश किया लेकिन स्ट्रेट नहीं हो पा रहा है इसलिए कुछ इस तरीखे से प्लैन बनाया जुगार बनाया गोर्दा है पीछे और इस तरीखे से कुछ उठा रहे है अलोग वो इदिके हाथ ये ठेविशने रहा है सक को जाल चोले लेगे जाए है और पहला बाला नेट को लागा दिया और ये सेकेंड़ और काम करते करते ये खून निकल रहा है स्टील का जियाई काफी ज्यादा हार्ड है थोड़ा सा मिस्टेक तो मतलब कर जाएगा तो फाइनली मेरा लिए ओपिन एवीरी में बना रहा था उसका काम लगवक खतम ही हो रहा है पूरा कॉंप्लिट नहीं हुआ थोड़ा बाकी है वहां उपर मेरा जो ऊपर यहां बजीश का कॉलोनी है उसका बगल में थोड़ा सा फ्रीज़ अभी तक था तो वहां भी सेट लगा के एक सेट बना रहा हूं तो दिखाएंगे पहले यहां दिखा देते हैं अब लोग को पहले एक गेट बनाया ठीक है और इस गेट खोलने के बाद यहां दूसरा एक गेट बनाया मतलब ताके जो खाना पागेडा देने के लिए आएगा या अगर कोई अंदर आएगा तो सिर्फ अगर एक गेट रहता मतलब तो बार्ट बाहर चले जाने का डर रहता है तो इसलिए पहले इसका अंदर आने के बाद इसको पहले इस तरीके से बंद कर देंगे ठीक है और फिर यह गेट खोलके यहां अंदर आएगा तो बिल्कुल सेव एंड शीक्योड है और कुछ इस तरीके से मैंने पूरा कंप्रिट कर लिया है और यहां यह चोटा सा एक सेड भी मैंने बना लिया है और इसका उपर कुछ प्लाई या नेट लगा देंगे और यहां ही सारा खना वगेरा जो देना है सारा बाट को यहां ही दे देंगे और उपर यहां छोटा सा एक सेड भी बना दिया है ताकि बारिस के बगत पानी ना गिरे तो चलिए अब यह और यहीं मेरा 22 परोट का कॉलोनी है और यह तो पहले से बना हुआ था और यह जो फ्रीज पेस था यहां यहां भी थोड़ा लोहे का जियाई पाइप देखे ऐसे स्राक्चर बना लिया था और अभी नेट लगाने का काम चल रहा है और उपर भी मैं नेट लगा रहा हूं ताकि उपर से चुहा बगेरा ना आ सके और वहां ऐसे एक टीन भी मैंने पर्चेस कर लिया है उपर टीन चढ़ा देंगे ठीक है तो यहां ही खतम कर रहा हूं और अगर वीडियो का अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा और आप मेरे चैनल में नया है तो चैनल को सब्सेट भी कर लिजिएगा और सब्सेट करने के बाद देखेगा उसका बगल में एक बेल आइकन भी आतर हो जाएगा आप वहां भ वीडियो अहीं तक फिर में लेंगे किसी नया वीडियो नया टॉप्पी के साथ तब तक के लिए बावत्यों